हेलो दोस्तों, welcome to main point study. I hope आप सारे के सारे ठीक हो। तो कल जो है वो हमारे क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों का एग्जाम है, polscience का एग्जाम है, ठीक है। एंड कुछ ऐसी गलतियाँ हैं जो आप करने वाले हो, जो आप करोगे आज और एग्जाम में करने वाले हो कल, जिसकी वजह से आपका पेपर जो है वो जाएगा। बहुत बुरी तरीके से दिक्कत होने वाली है आपको आपके एग्जाम में, ठीक है। सबसे पहली जो चीज़ें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। एग्ज़ाम के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है ना, वो होते हैं most important question. याद रखना, देखो एक चैप्टर की अगर हम बात करें ना, अगर किसी बच्चे ने सब कुछ चैप्टर का पूरा डिटेलिंग अच्छे से पढ़ रखी है ना, तो वो एमसीक्यू का तो आंसर कर देगा, क्योंकि एमसीक्यू में ज़्यादा कुछ होता नहीं है, आप पढ़ के आंसर कर सकते हो। बट सबसे ज़्यादा बच्चों को दिक्कत आती है पाँच नंबर वाले और तीन नंबर वाले क्वेश्चन में, क्योंकि चैप्टर पढ़ने के बाद भी वो समझ नहीं आते। तो इसलिए मैंने हर चैप्टर के most important question बना रखे हैं। बार बार उसकी इंपॉर्टेंस नहीं बताऊंगा, बिल्कुल चैप्टर जो वन है उसकी वीडियो से शुरू करना, ठीक है। यानी दो ध्रुवीयता के अंत से सारे के सारे चैप्टर अपलोड करे हैं, उसके most important question आप करते जाना। जो इसकी पीडीएफ है वो मैं टेलीग्राम चैनल पे हमारे main point study twelfth arts पे डाल चुका हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। दूसरी बात है कि मैप छोड़ के बिल्कुल नहीं जाने। मेरे को आज तक कोई लॉजिक समझ नहीं आया यार, मैप क्यों छोड़ के जाना जब आपको पता है कि पाँच नंबर पक्के हो जाएंगे, ठीक है। और इसमें मैंने सिर्फ ऐसे नहीं कि जो सपोर्ट मटेरियल में मैप थे वही करवाए, नहीं, मैंने चैप्टर की पीडीएफ भी आपके लिए खोल के बताई है कि हाँ यार इस चैप्टर में से ये मैप है, सारे के सारे मैप जो है वो करवा, कवर करवाए हैं। पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन भी कवर करवाए हैं मैंने, हर एक पिक्चर जो है चैप्टर के अंदर चैप्टर की पीडीएफ खोल खोल के आपको बताई है कि ये सारी की सारी पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। चलो एक और बात बता दूं, जैसे वही अभी अभी मैंने बोला कि मैं सारी की सारी पीडीएफ जो है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ। आप चाहो तो उसको देख सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, पढ़ सकते हो, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, पर दिक्कत आपको होगी। अभी है ना, दो दिन पहले क्लास टेंथ वाले बच्चे का एग्ज़ाम था, ठीक है। पता है हो, हुआ क्या, उस बच्चे ने मेरे को मैसेज किया कि सर ये वाला क्वेश्चन है ना, ये वाला क्वेश्चन <laughs> छः छः पाँच पाँच नंबर छः छः नंबर के सारे क्वेश्चन कॉपी थे। कहता सर ये वाला क्वेश्चन आपने नहीं करवाया। मैंने कहा अच्छा जी ये वाला क्वेश्चन मैंने नहीं करवाया। कह रहा सर ये क्वेश्चन सेम नहीं आया। फिर मैंने उसे पीडीएफ खोल के दिखाई, मैंने कहा जी देखो ये क्वेश्चन सेम है। कह रहा नहीं सर ये तो ये बोला गया है, ये तो लैंग्वेज चेंज है। अरे तो इसलिए तो वीडियो बनाता हूँ बच्चे मैं, ताकि आपको ये नहीं तो पीडीएफ देने में क्या है, पीडीएफ देने में दो मिनट लगते हैं मेरे को, है ना। पीडीएफ अपने घर थोड़ा लेके जाऊंगा अपने, आप ही के लिए तो बना रहा हूँ मैं। बट मैं पीडीएफ इसी बच्चे बच्चों को इसलिए कहता हूँ पीडीएफ को पढ़ने से पहले पहले वीडियो देखा करो। मैं ना वीडियो बनाने का मोस्ट इंपॉर्टेंट तो यार एक पेज पे लिख के दे दूँ मैं आपको, वीडियो मैं इसलिए बनाता हूँ ताकि अगर क्वेश्चन की लैंग्वेज थोड़ी सी इधर उधर आ जाए तो आपको पता चल जाए कि हाँ इसमें यही आंसर लिखना है, है ना। आप अगर ध्यान से देखोगे ना तो मेरी जो वीडियो होती है आ, उसमें ज़्यादा नहीं दस बारह क्वेश्चन होते हैं, और दस बारह क्वेश्चन समझ करवाने में मैं आधा घंटा लगाता हूँ। अब आप आधा घंटा क्यों लगाता हूँ, ताकि हर एक क्वेश्चन को अच्छे से बताऊँ, उसका आंसर किस वे में लिखना बताऊँ, और ये क्वेश्चन किस अलग तरीके से पूछा जा सकता है ये बताऊँ।
ठीक है। तो आप वीडियो को बिल्कुल हल्के में मत लो। पीडीएफ तो मैंने अपलोड कर दिया, फिर भी कुछ बच्चे होंगे जो छोड़ के जाएंगे, सिर्फ पीडीएफ पीडीएफ लर्न करके जाएंगे। पीडीएफ देखो कर लो, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, जब सेंड कर दिया तो मेरे को क्या दिक्कत, बट मैं बता रहा हूँ नुकसान आपका ही है, ठीक है। दूसरी बात है कि जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि यार अब मेरे पास टाइम नहीं है सर वीडियो देखने का, बच्चे एक बात मैं आपको बताता हूँ, आप है ना सारे चैप्टर की पीडीएफ लर्न करके चले जाओ, है ना, और आपको मतलब पीडीएफ अगर लर्न करा है तो आपको ये नहीं पता कि क्वेश्चन की लैंग्वेज चेंज करनी हो गई तो क्या करना होगा, <coughs> है ना। तो एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आएंगे जिसको आप टैकल ही नहीं कर पाओगे, समझ ही नहीं पाओगे किस चैप्टर में से क्या है क्या नहीं है क्या नहीं है। तो अगर मान लो आपने टोटल मिला के सात ये दो नौ चैप्टर आ रहे हैं, नौ चैप्टर में से अगर छः चैप्टर के भी आपने वीडियो देख रखी है ना, चैप्टर वाइज वीडियो देख रखी है most important question की, तो मैं आपको बता रहा हूँ आप बहुत प्यार से पेपर निकाल के आओगे, बहुत ही अच्छा पेपर निकाल के आओगे उस बच्चे के कंपैरेटिव जिसने सिर्फ पीडीएफ पीडीएफ लर्न करी है, है ना, जिसको यही नहीं पता क्वेश्चन की लैंग्वेज जो है चेंज हो जाएगी, ये तो क्या लिखना है। क्योंकि बहुत सारे आंसर होते हैं जो मैं एक्सप्लेन करता हूँ वीडियो में कि यार ये क्वेश्चन मान लो तीन नंबर में दे रखा है, अगर ये पाँच में आ जाए तो कितना बड़ा लिखना है, एक्सप्लेन करता हूँ मैं पूरा का पूरा, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना है। दूसरी बात, पॉइंट्स में लिखना है। पॉइंट्स में लिखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप पॉइंट्स में नहीं लिखोगे तो दिक्कत आएगी, ओके। दूसरी बात है, अगर आपसे डिफरेंस पूछा जाए तो टेबुलर फॉर्म में ज़रूर बनाना है। और अगर आपको लगे कि यार मैं एरो बना के समझा सकता हूँ, मान लो अगर आपसे मान लो कोई क्वेश्चन आता है कि आ, वैसे तो ऐसा कोई क्वेश्चन है नहीं जो स्पेसिफिक है, मान लो आपसे पूछा जाता है कि जो हाँ आसियान के तीन जो है ना पिलर है वो बताओ, तो आसियान लिखना ऊपर, यहाँ तीन ऐसे पिलर बना देना एरो बना के। तो एरो बनाने से क्या होता है, टीचर को ये भरोसा हो जाता है कि हाँ इस बच्चे को आंसर तो आता है। नेक्स्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, बहुत सारे बच्चों की है ना लाइन फॉर्मेशन अच्छी नहीं होती, तो सोच के लिखा करो। हम क्या करते हैं, लाइन लिख देते हैं, स्टार्ट कर देते हैं लाइन का, फिर आगे पता चलता है क्या लिखूं क्या लिखूं, फिर कट करते हैं, फिर दोबारा लिखते हैं। ऐसे मत करो, पहले दिमाग में लाइन बना लो। और ये बहुत कॉमन मिस्टेक है जो बच्चे करते हैं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। लाइन फॉर्मेशन में बच्चों को बहुत दिक्कत आती है, ओके। और याद रखना पाँच नंबर का क्वेश्चन है तो छः या सात पॉइंट, इससे ज़्यादा मत लिखो, कोई सेंस ही नहीं बनेगा। अगर मान लो पाँच में से पाँच मिल भी गए तो आपका जो इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है एग्जाम में टाइम, वो चला गया, इसकी वजह से कोई जो दूसरा क्वेश्चन होगा वो आपका रह जाएगा, ठीक है। चलो ओके, अब एक और चीज़ बताता हूँ मैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने most important question करे हुए हैं, ठीक है। तो आपने अगर most important question करे हुए हैं ना, मैं आपको बोलूँगा पीछे से पेपर शुरू करना। एमसीक्यू भी आपको आते होंगे। अच्छा ये भी बात बता दूं, मैं वीडियो जब बनाता हूँ ना उसमें एमसीक्यू एक एक मार्क्स से क्वेश्चन भी क्लियर करवाते हुए जाता हूँ, इसलिए मैं बोलता हूँ एमसी वीडियो देखा करो ढंग से। तो पीछे के क्वेश्चन आप बहुत प्यार से निकालते हुए जाओगे, ठीक है। उसके बाद आप एमसीक्यू पे आना, क्योंकि एमसीक्यू में थोड़ा सा सोचना पड़ेगा आपको।
ठीक है जी, क्लियर हो गई ये बात। और अगर आपने बहुत डीप में चैप्टर पहले से ही पढ़ा हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं, आप कहीं से भी जो है वो अपना पेपर शुरू कर सकते हो। कुछ बच्चे मेरे को बोलते हैं सर हमारे टीचर ने बोला लाइन वाइज शुरू करो। लाइन वाइज टीचर पता है इसलिए बोलता है क्योंकि उनको चेक करने में दिक्कत आती है, ओके। और ये बात सही भी है कि आपको लाइन वाइज लिखना चाहिए, बट लाइन वाइज नहीं, आप सेक्शन वाइज अटैम्प्ट कर लो। जैसे आपका सेक्शन है डी, तो पहले सेक्शन डी अटैम्प्ट कर लो, उसके सारे क्वेश्चन कर दो पाँच पाँच नंबर के, छः छः नंबर के, उसके बाद आ जाओ फिर आपके तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन पे, सेक्शन बी या सेक्शन सी होगा, उसको पूरा का पूरा अटैम्प्ट कर लो, फिर आ जाओ फिर एमसीक्यू वगैरह जो भी फलाने फलाने क्वेश्चन रह गए उस पर आ जाओ। मतलब सेक्शन वाइज अटैम्प्ट कर लो, ऐसा नहीं क्वेश्चन नंबर वन के बाद सीधा ट्वेंटी थ्री पे आ गए आप, ऐसे मत करना बस। बहुत दिक्कत होती है टीचर को चेक करने में, और इससे आपके आंसर पे भी फर्क पड़ता है। पाँच नंबर का क्वेश्चन है, आपने बिल्कुल सही लिखा है, अच्छे से लिखा हुआ है, बट टीचर क्या है कि तो आपने पहला क्वेश्चन करा, फिर ट्वेंटी थ्री करा, ट्वेंटी थ्री का आंसर लिखा, फिर सेवन पे, इससे टीचर को लगता है अरे बच्चा आता भी है इसे नहीं आता है, कॉपी करके लिख रहा है, तो पाँच जहाँ पर आपने पाँच नंबर मिलने चाहिए थे वो चार देता है या साढ़े चार देता है। तो इस चीज़ का भी बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं बता दूँ, देखो एग्जाम में ना ये चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं होती कि आपको आंसर आते हैं या नहीं आते। ऑब्वियसली बात है, आपने अगर टीचर की भी बात सुनी है ना, मेरी most important question की भी वीडियो देखी है, तो एक भी क्वेश्चन आपको ऐसा नहीं मिलेगा जो लगे कि यार ये तो बाहर से है। एग्जाम में क्वेश्चन आना बड़ी बात नहीं है, एग्जाम में बड़ी बात है कि क्वेश्चन अगर पाँच नंबर का है तो पाँच में से आप पाँच ला रहे हो या नहीं ला रहे, ये बड़ी बात है। अगर पाँच नंबर का क्वेश्चन है और आप अगर चार ला रहे हो, साढ़े तीन ला रहे हो, तो कोई सेंस नहीं बनता बच्चे, ठीक है। मैं वीडियो में आंसर इसलिए ही दिखाता हूँ, वीडियो मतलब हर क्वेश्चन का आंसर इसलिए करता हूँ ताकि आपको ये पता हो कि एग्जाम में क्या लिख कर आना है, है ना, ताकि आपका कोई पाँच नंबर का क्वेश्चन है तो उसमें अच्छे से लिख कर आओ आप। तो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है आंसर फॉर्मेशन, इंट्रोडक्टरी लाइन ज़रूर लिखनी है। और कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि सर ईयर में क्या करें, मान लो कोई साल आ जाता है, हमें याद नहीं आ रहा, दशक कर दो उसे। अब मान लो आप इसमें कंफ्यूज हो कि नाइनटीन ट्वेंटीज़ है या नाइनटीन ट्वेंटी वन है या नाइनटीन ट्वेंटी थ्री है, लेट्स अज्यूम कोई क्वेश्चन है जिसमें कंफ्यूज हो गए, तो लिख दो नाइनटीन ट्वेंटी के प्राथमिक दशकों में, वो प्राथमिक सालों में। ये बहुत बढ़िया तरीका होता है ऐसे क्वेश्चन को टैकल करने का, यस और नो। क्योंकि देखो आप लिखोगे तो फंसोगे, गलत हो गया तो, नहीं लिखोगे तो फंसोगे, क्योंकि टीचर को पता है कि यार ये तो मेन चीज़ है। तो इसी वजह से आप ऐसे टैकल करो जिससे टीचर थोड़ा सा वो लगे कि हाँ यार बच्चे में दिमाग तो है, करेक्ट डेट ना होने के बाद भी उसने थोड़ा सा बढ़िया तरीके से आंसर को एक्सप्लेन कर दिया, यस और नो। तो ये गलतियाँ बिल्कुल मत करना। और ये ना आगे पीछे से पूछने वाला फंडा, ये तो आप अभी छोड़ ही दो। पहली बात तो ये फर्स्ट टर्म है, मार्क्स के जुड़ने नहीं है, तो आगे पीछे से पूछने का कोई सेंस बनता नहीं है। ऑल तो हाँ बीस में से टीचर जो है इस पेपर के अकॉर्डिंग भी मार्क्स लगा सकती है, बीस नंबर है ना टीचर के हाथ में। बट अगर आपको पूछना भी है लेट्स एज्यूम, तो पेपर के स्टार्टिंग में मत पूछो, क्योंकि आप स्टार्टिंग में पूछते हो ना हपड़ दबड़ के वजह से है ना, आप थोड़ा सा डीमोटिवेट हो जाते हो कि यार मेरे को तो आता ही नहीं, मेरे को तो आता ही नहीं। पहले जो आता है वो करो, पाँच पाँच नंबर के क्वेश्चन उठाओ, हो ही नहीं सकता आपको ना आते हो, हो ही नहीं सकता, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि मैं हमारा जो व्लॉगिंग चैनल है उस पर लाइव आऊँगा रात को। देखो मैं कोशिश पूरी करूँगा, क्योंकि अभी थोड़ा सा बुखार सा हो रहा है मेरे को, ठीक है, बट मैं लाइव आने की पूरी कोशिश करूँगा। रात को हम एमसीक्यू वगैरह डिस्कस करेंगे, रिवाइज वगैरह करेंगे, क्योंकि मैं वीडियो डाल चुका हूँ most important question की। बेसिकली यहाँ पर आके सिर्फ रिवाइज करेंगे, आपकी जो लास्ट चीज़ें रह जाएगी उसको टचअप करेंगे बस हम। यस और नो, एमसीक्यू वगैरह थोड़े अच्छे खासे डिस्कस कर लेंगे और क्वेश्चन वगैरह पूछना मेरा मेन मोटिव रहेगा, वो जो रात को लाइव आऊँगा मैं। और रात को लाइव जो है थोड़ा सा लेट ही होगा, जल्दी नहीं होगा, तो अपनी चीज़ें जो है most important question ये सारी की सारी चीज़ें कवर करो आप, ठीक है। बाकी कोई दिक्कत आए तो मेरे को बताना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय Bharat, Vande Mataram. Thanks for your support, bye bye.